कोचिंग संस्थान का डायरेक्टर। आज मैंने इस वीडियो में बच्चों ने ढेर सारे, सबने, मुझे लगता है कि जो भी देखेंगे सबके मन में भी यह क्वेश्चन होगा, अगर आपने पूछा नहीं है या बहुत से बच्चों ने मुझे कमेंट बॉक्स में या जैसे मैसेज करके ये कहा कि सर जो UPSC के प्रश्न पूछे जाते हैं उसमें जो आखिरी में लिखता है कि मान लीजिए सैंधव सभ्यता की विशेषताएं बताइए, साथ ही सैंधव नगरीकरण का परीक्षण कीजिए। तो जैसे नगरीकरण का परीक्षण, तो परीक्षण शब्द क्या होता है, किसी प्रश्न में कह देता है व्याख्या क्या होती है, किसी में कह देता है टिप्पणी क्या होती है, किसी में कह, कह देता है विवेचना कीजिए, किसी में, किसी में कहता है चर्चा कीजिए, किसी में कहता है आलोचना कीजिए, किसी में कहता है समालोचना कीजिए। यानी ये जो टर्म्स आ जाते हैं इनका मतलब क्या होता है। तो आज के इस वीडियो में बहुत संक्षिप्त ढंग से मैंने आप लोगों के लिए आज ये पूरी समस्या जो आपकी हो सकती है वह मैंने सॉल्व कर दी है। ठीक है, ध्यान करिएगा। आइए चलते हैं अपने Unacademy स्टूडियो के इस महत्वपूर्ण पड़ाव पर, और जिसमें शीर्षक है मुख्य परीक्षा के प्रश्नों की कुंजी, यानी कि ध्यान रखिएगा। और मैं क्लियर करूंगा कि मुख्य परीक्षा में जो प्रश्न में टर्मिनोलॉजी आती है, जो प्रश्न के अंत में होती है, आखिर उसका मतलब क्या होता है। टिप्पणी कीजिए तो उसका मतलब क्या होता है। लेकिन उसके पहले अपने प्लस प्लेटफॉर्म के बारे में थोड़ी सी बातचीत आपसे आवश्यक हो जाती है। एक तरफ लिखूंगा संक्षेप में ऑफलाइन और एक तरफ लिखूंगा ऑनलाइन। ऑनलाइन की जो सबसे बड़ी खूबसूरती वो एक ही है, और वो क्या है कि आप घर बैठे बेहतर एजुकेशन ले सकते हैं। तो जो लोग अच्छे यानी कि दिल्ली नहीं आ सकते हैं या कहीं ना कहीं उनको इकोनॉमिकली भी दिक्कत है, एक मोटी फीस और रहने का रेंट वगैरह और खाने पीने का खर्चा करने में, तो वो स्टूडेंट आप देख सकते हैं एक महीने का हमारे इस प्लेटफॉर्म पे आप आएँ और आपको देखें चालीस हज़ार फीस है, पर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं, अगर मेरे साथ जुड़ते हैं तो एसके कोड के साथ, यानी एसके मेरा कोड है, रेफरल कोड होता है, इसे भूलना नहीं है। एसके कोड के साथ आप आएंगे तो आप देखेंगे थर्टी सिक्स थाउजेंड में पूरी कोचिंग आपकी कंप्लीट हो जाएगी। यानी थर्टी सिक्स थाउजेंड में आप घर बैठे ऑप्शनल भी पढ़ सकते हैं, आप एथिक्स भी पढ़ सकते हैं, आप निबंध भी पढ़ सकते हैं, आप इतिहास, भूगोल, पॉलिटी जो भी पढ़ना चाहते हैं सब कुछ पढ़ सकते हैं। इनफैक्ट सीसेट भी पढ़ सकते हैं पूरा का पूरा, आप इंग्लिश कंपलसरी भी पढ़ सकते हैं। यह प्लेटफॉर्म आपको एक वर्ष में केवल छत्तीस हजार में, बस भूलना नहीं है एसके यानी ये मेरा कोड जब आप फॉर्म फिल करते हैं ऑनलाइन तो उसमें रेफरल कोड मांगता है, आपको ये कोड डालना है, एसके कोड आपको डालना है। ध्यान रखिएगा चौबीस महीने का अगर आप कोर्स लेते हैं तो आप देखेंगे मेरे कोड के साथ, वैसे तो चौंसठ हजार फीस है पर टेन परसेंट डिस्काउंट मेरा रेफरल कोड आप इस्तेमाल करते हैं इसके, तो सत्तावन हजार छह सौ रुपये में आपकी पूरी दो साल की कोचिंग यहाँ पर लगातार चलती रहेगी। और देखिए ऑफलाइन से अंतर क्या है कि यहाँ पर वीडियोस क्या होते हैं आप एनी टाइम देख सकते हैं। इसका मतलब क्लास छूट भी गई तो कोई गम नहीं, क्यों? क्योंकि आपके पास रिकॉर्डेड सारा अवेलेबल होता है और सुनने के बाद जो चीज़ नहीं समझ में आई आप उसको पेन से लिख लीजिए। और उसके बाद हर तीन लेक्चर के बाद चौथा लेक्चर डाउट क्लियरिंग सेशन होता है, वो भी जैसे मैं हिंदी साहित्य इस समय मैं पढ़ा रहा हूँ डेढ़ घंटे का होता है, डेढ़ घंटे का डाउट क्लियरिंग। अब आप सोचिए कि आप कुछ भी छूटा है आप आसानी के साथ उसे पूछ सकते हैं। तो आए और प्लस कोर्स पे आप एडमिशन लें। और महत्वपूर्ण है चूंकि मेरे दो कोर्सेज इस समय जो है प्रारंभ हुए हैं, आगे बढ़ेंगे। पहला हिंदी साहित्य, आप आ करके उसमें एडमिशन लें, हिंदी साहित्य का मेरा कोर्स, ठीक है। और आपको बेहतर ढंग से मैं हिंदी ऑप्शनल की तैयारी कराऊंगा। और दूसरी चीज़ है, 10 अक्टूबर से नया बैच स्टार्ट हो रहा है जिसमें मैं जीएस के सभी पेपर प्रीलिम्स 2020 और 2021 को ध्यान में रख करके कंप्लीट कराऊंगा, जिसमें पहला अपना जो पेपर स्टार्ट करूंगा 10 अक्टूबर से वो इतिहास एवं संस्कृति यानी हिस्ट्री एंड कल्चर, कैसे प्रीलिम्स कैसे मेंस, और ध्यान रखिएगा आंसर राइटिंग, यह बैच आंसर राइटिंग को समर्पित बैच है, ठीक है। तो आइए अब हम लोग आज की अपने इस वीडियो की बातचीत करते हैं, यानी मुख्य परीक्षा के प्रश्नों की कुंजी, वो कुंजी क्या है आइए देखते हैं, ठीक है। तो देखिए जैसे सबसे पहला शब्द जैसे इंग्लिश में आता है उसको बोलते हैं डिस्कस, यानी कि जैसे कोई प्रश्न आया उसमें लिखा डिस्कस कीजिए या चर्चा कीजिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए सैंधव सभ्यता का नगरीकरण चर्चा कीजिए, तो अब चर्चा कीजिए यानी डिस्कस, देखिए इंग्लिश में तो डिस्कस के एक मीनिंग है, पर आप देखिए डिस्कस को हिंदी में विवेचना भी कहते हैं, चर्चा भी कहते हैं, चिन्हित कीजिए ये भी कहते हैं, या उल्लेख कीजिए ये भी कहते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों इसका अर्थ होता है कि तर्क या बहस के दौरान विषय का उद्घाटन करना। क्या है? तर्क या बहस के द्वारा क्या करना, यानी कि आप कोई भी प्रश्न पूछा गया तो लॉजिक, आप उस पर लॉजिक दीजिए कि पहला लॉजिक, दूसरा लॉजिक, तीसरा लॉजिक, चौथा लॉजिक, यानी कोई भी किस सैंधव सभ्यता का नगरीकरण विशिष्ट है, चर्चा कीजिए। तो आप बताएंगे पहला, क्योंकि वहां पर क्या है जो नगरीकरण की प्रक्रिया है पश्चिम और पूर्व में बटी हुई है। फिर जो है सड़कें समकोण पर काटती हैं, मतलब ऐसे उदाहरण यानी तर्क करते हुए आप अपनी बात को पुष्ट करेंगे, ठीक है। जल निकासी व्यवस्था वहां की अच्छी है, ऐसा। तो यानी क्या कह रहा है, डिस्कस यानी विवेचना करनी है, चर्चा करनी है, चिन्हित कीजिए, उल्लेख कीजिए, डिस्कस का मतलब, और तर्क या बहस के द्वारा विषय का उद्घाटन करना, यानी इस प्रकार के प्रश्नों में आपको लॉजिक देना है कि जो पूछा गया है उसके पीछे का आधार क्या है। तो पहली चीज जैसे मैंने बताया सैंधव सभ्यता के नगरीकरण पर चर्चा, तो आप बताएंगे कि सैंधव का नगरीकरण कैसे होता था, यानी एक और जो है दुर्ग होते थे पश्चिमी और एक पूरब यानी निचला नगर होता था। फिर उसके बाद वहां पर सड़कें कैसी होती थी, फिर वहां पर जो है घरों के दरवाजे कहाँ निकलते थे, वहां पे निकासी व्यवस्था कैसी थी, वहां स्वच्छता की व्यवस्था कैसी थी। तो तर्क के आधार पर आप नगरीकरण को पुष्ट करेंगे।
फिर इसके बाद देखें दूसरा चीज क्या है, पूछता है हाईलाइट। मैं इंग्लिश इसलिए लिख दिया मेरे बच्चों कि आपको इंग्लिश देखना पड़ेगा, क्योंकि हिंदी में होता क्या है कि हिंदी में कुछ भी पूछ सकते हैं वो, यानी कि अब वो कह देगा सूचित कीजिए, अब आपको लगेगा यार सूचित का मतलब क्या है, लेकिन इंग्लिश में हाईलाइट, हाईलाइट का मतलब होता है प्रकाश डालिए या सूचित कीजिए, ठीक है, इंडिकेट भी कहते हैं, प्रकाश डालिए, यानी किसी किसी प्रश्न में लिखता है प्रकाश डालिए, तो प्रकाश का मतलब क्या होता है कि प्रश्न में जो पूछा गया है उसकी विशिष्टता के मुख्य मुख्य अंश पर प्रकाश डाल देना, यानी आपको बता देना है कि जो भी प्रश्न पूछा गया उसके मुख्य अंश क्या है। One two three four five point में बता देना है और एग्जाम्पल में उसे फिट कर देना है। प्रैक्टिकल आप क्वेश्चन चेक करेंगे, देखेंगे तो और अच्छे से समझ पाएंगे। क्योंकि आप लोगों ने कहा था कि केवल शब्द के अर्थ बताने हैं, क्या करना वो सारी बातें मैं बता रहा हूं। फिर अगला आता है एग्जामिन कीजिए, ठीक है, एग्जामिन भी शब्द आता है इंग्लिश में और हिंदी में क्या बोलते हैं, परीक्षण कीजिए बेटा। तो परीक्षण कीजिए का मतलब क्या है, परीक्षण करने का मतलब होता है कि प्रकृति या दशा, नेचर या उसकी कंडीशन के हिसाब से विषय के बारे में लिख देना होता है। परीक्षण करने का मतलब क्या होता है कि कोई भी प्रश्न आता है तो परीक्षण करिए कि भाई उसमें क्या सही है और क्या उसकी कमियां या उसकी सीमाएं हैं। कमियां या सीमाएं, तो आप देख सकते हैं कमियां या सीमाएं, तो ये दो चीजें आप यहां से देख सकते हैं क्या उसकी कमियां या सीमाएं हैं। तो परीक्षण में आपको एग्जामिन करना होता है, जैसे आपका एग्जामिनेशन होता है ना, यानी आपकी परीक्षा होती तो आपकी परीक्षा में क्या दिया जाता है, कुछ प्रश्न दिए जाते हैं, आपसे उनका उत्तर लिखने की अपेक्षा की जाती है। सेम वही चीज यहां पर है, परीक्षण कीजिए। अगला होता है हमारा कथन की पुष्टि कीजिए। इसका मतलब क्या हुआ, कथन की पुष्टि कीजिए। तो कथन यानी कोई स्टेटमेंट दे दिया जाएगा और कहेगा कि इसकी पुष्टि कीजिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए प्रश्न आपके सामने रख दे कि नैतिकता मानव जीवन में जो सत्य है, शुभ है, उसको बढ़ावा देती है, पुष्ट कीजिए। तो इसका मतलब क्या है, पुष्टि का मतलब अब आप प्रमाणित कीजिए जो स्टेटमेंट मैंने दिया कि नैतिकता किन किन प्रकारों से सही और सही को आगे बढ़ाती है। तो सिंपल सी बात है, अब क्या करेंगे, महत्वपूर्ण पुष्टि का मतलब हमेशा बेटा याद रखना, एग्जाम्पल्स यानी महत्वपूर्ण उदाहरणों द्वारा पूछे गए विषय से संबंधित विभिन्न पक्षों की पुष्टि करनी है। यानी इसमें एग्जाम्पल्स लिखना होता है, बस एक लाइन में आप ध्यान करिएगा, कोई भी आप तर्क लिखेंगे उसको एग्जाम्पल देकर के आपको पुष्ट करना रहेगा, ठीक है। यानी कि एग्जाम्पल तो हर जगह देना है, लेकिन यहां पर खास रूप से आपको एग्जाम्पल देना ही देना। फिर इसके बाद देखिए कुछ क्वेश्चंस में कमेंट लिखा होता है, इंग्लिश वाला जब आप चेक करेंगे तो कमेंट का हिंदी में कहते हैं टिप्पणी कीजिए, इसी को कमेंट को समालोचना भी बेटा कहते हैं और इसी को समीक्षा भी कहते हैं। देखिए तीनों लगभग लगभग एक ही चीज यहाँ पर आकर के लग गए हैं। जीएस की बात मैं कह रहा हूं, ऑप्शनल में थोड़ा सा चेंज होता है। कमेंट कीजिए, डिक्शनरी में चेक करेंगे, टिप्पणी भी बोलते हैं, समालोचना भी बोलते हैं, समीक्षा कीजिए। यानी सिंपल सी बात है, दिए गए विषय जो भी प्रश्न पूछा गया है उसके बारे में क्या सकारात्मक है, यानी क्या अच्छा है या क्या उसके लाभ हैं, और दूसरा उसका नकारात्मक पहलू क्या उसकी हानि है, यह आपको लिख देना है। इसको बोलते हैं क्या, परीक्षण, यानी कमेंट कीजिए, टिप्पणी कीजिए, ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद अगला क्या है, इवेलुएशन कीजिए। कौन सा शब्द है आपके सामने, इवेलुएशन कीजिए या मूल्यांकन कीजिए, ठीक है। मैं एक बार थोड़ा पीछे वापस आ जाऊं, आप लोगों को समझा दूं, नहीं थोड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा। टिप्पणी कीजिए, कमेंट मतलब टिप्पणी का मतलब ही होता है बेटा कि जो भी अच्छा और बुरा है दोनों आप बता दीजिए। समालोचना में भी बेटा आलोचना है, ये समाधन लोचना, यानी कि समान, यानी कि आलोचना तो करो लेकिन संतुलित होकर के करो। तो इसका मतलब होता है कि प्लस और माइनस दोनों लिखना होता है। और समीक्षा में भी जैसे कोई कहे कि आप मेरी क्लास की समीक्षा कीजिए तो आप क्या करेंगे, कुछ चीजें जो आपको अच्छी लगती है आप वो बताएँगे, कुछ चीजें जो आपको कम पसंद आ रही है आप वो भी बताएँगे। तो यही चीज बेटा, तो कंफ्यूज नहीं होना। मान लो कोई कहे अरे ऐसे कैसे हो सकता है, समालोचना भी समीक्षा भी, इसीलिए मैंने उदाहरण से फिर यह समझा दिया कि तीनों का अर्थ एक ही है, ध्यान रखिएगा। फिर इसके बाद इवेल्युएशन यानी मूल्यांकन का मतलब क्या होता है, सेम वही है, दिए गए विषय में जैसा पीछे आपने पढ़ा था, पीछे क्या पढ़ा था, टिप्पणी कीजिए, समालोचना कीजिए, समीक्षा कीजिए, सेम वैसे ही आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, इवेल्युएशन यानी मूल्यांकन कीजिए और दिए गए विषय का प्लस या माइनस यानी पॉजिटिव नेगेटिव लिखना है। पर जब भी मूल्यांकन पूछेगा मेरे बच्चों तो ये पीछे वाले से यानी कमेंट वाले पार्ट में भी प्लस और माइनस ही लिखना है, लेकिन ये कमेंट वाले पार्ट से कैसे अलग हो जाएगा, तो क्यों, क्योंकि इसमें निष्कर्ष लिखना आवश्यक होता है, यानी कि आपको अंततः बताना है कि आप किस प्रकार का स्टैंड लेकर के चल रहे हैं, यह ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। फिर आइए आगे, एक और आता है, वो आता है जस्टिफाई। ये इंग्लिश में आप क्वेश्चन चेक करेंगे, जस्टिफाई शब्द आता है, हिंदी में बोलते हैं तर्क प्रस्तुत कीजिए यानी जस्टिफिकेशन। कोई कहता ना, आप भी बातचीत करते होंगे, कोई आपसे कहता होगा कि तर्क बताइए, तो जस्टिफाई करिए आपने जो निर्णय लिया वो कहां तक सही है। तो अब देखिए इसमें क्या है, इसमें सिंपल है, औचित्य या पक्ष का समर्थन, यानी कि जो भी निर्णय आपसे आपने लिया है उसको बताइए कि इन इन कारणों के आधार पर लिया है, इसी को बोलते हैं जस्टिफिकेशन। तो किसी भी प्रश्न में अगर लिखा रहे इस इसके औचित्य का परीक्षण कीजिए तो आप साफ-साफ क्या करेंगे, ढेर सारे तर्क दे करके और बता देंगे यही यही तर्क इसके औचित्य को सिद्ध करते हैं। तो सिंपल सी बात है। फिर अगला क्या है, डिस्क्राइब शब्द आता है।
और इसी को हिंदी में बोलते हैं वर्णन कीजिए। वर्णन की करने का मतलब होता है बेटा कि केवल जो भी आपको उस प्रश्न के बारे में पता है, उस कंटेंट के बारे में पता है, उसकी केवल विशेषताएं लिख दीजिए। यानी कि पहली विशेषता, दूसरी विशेषता, तीसरी विशेषता, चौथी विशेषता और पांचवी विशेषता। विशेषता आपको लिखनी होती है, यह होता है डिस्क्राइब। ठीक है, क्या होता है? डिस्क्राइब। ध्यान रखिएगा, डिस्क्राइब शब्द। ठीक है, फिर इसके बाद क्या होता है, एक और आता है एनालिसिस। यानी एनालिसिस क्या होता है? एनालिसिस का मतलब होता है विश्लेषण कीजिए। तो एनालिसिस का मतलब है विश्लेषण कीजिए। विश्लेषण का मतलब होता है कि किसी भी प्रश्न में जैसे कोई मुद्दा है तो उस मुद्दे की गहरी छानबीन करनी पड़ती है या समग्र विषय की जांच पड़ताल करनी पड़ती है। यानी छानबीन या समग्र विषय की जांच पड़ताल आपको करनी है, यह ध्यान रखना है। तो छानबीन करनी है या समग्र विषय की जांच पड़ताल करनी है, यानी विश्लेषण करना है। जैसे मान लीजिए आपसे पूछे कि अकबर की धार्मिक नीति का विश्लेषण कीजिए, तो बेटा अकबर की धार्मिक नीति में क्या करना है आपको, पूरा का पूरा विश्लेषण का मतलब हुआ कि उन्होंने क्यों अपनी धार्मिक नीति बनाई, उसके पीछे रीजन क्या था, सुलह कुल का कॉन्सेप्ट, पूरा विस्तार से आपको उनको विश्लेषित करते चले जाना, one by one, one by one. ठीक है, फिर इसके बाद देखिए आता है, इल्यूसिडेट, ये हिंदी में है और इसे हम बोलते हैं विशदीकरण कीजिए। क्या कीजिए? विशदीकरण कीजिए, यानी हिंदी में विशदीकरण है, इल्यूसिडेट बोलते हैं इंग्लिश में। इसका मतलब होता है कोई भी प्रश्न में अगर लिख दे कि विशदीकरण कीजिए या इल्यूसिडेट कीजिए तो उसका मतलब होता है आप स्पष्ट कर दीजिए। तात्पर्य जो पूछा गया है वह सही है या नहीं, आपको यह बताना होता है कि जो पूछा गया है वह सही है या नहीं, इल्यूसिडेट यानी विशदीकरण। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा आपके लिए कॉन्सेप्ट रहा है, आप इसी के हिसाब से अपनी तैयारी करिएगा। 2019 के पेपर में एक और शब्द आया है, बहुत बारी आया है, उसको बोलते हैं बेटा व्याख्या कीजिए। क्या करिए? व्याख्या कीजिए। ठीक है, तो व्याख्या कीजिए जब आप करेंगे तो व्याख्या कीजिए, यानी कि जो भी प्रश्न पूछा गया है आपको क्या करना, उसका अर्थ स्पष्ट कर देना है कि इस प्रश्न में ये ये बातें शामिल हैं, यानी इस प्रश्न में हम आपको क्या करना है, जो जो बातें शामिल हैं उसको थोड़ा डिटेल करते हुए, यानी पॉइंट पॉइंट का डिटेल करते हुए आपको क्या करना है, स्पष्ट कर देना है। इसे हम व्याख्या बोलते हैं। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से आपकी पूरी की पूरी रणनीति यहां मैंने बनाई है। कुछ और शब्दों पर भी हम लोग चर्चा करेंगे, और वह शब्द क्या है, वह शब्द क्या है, जैसे शब्द हैं प्रासंगिकता। जैसे पूछ लेता है महात्मा गांधी की प्रासंगिकता बताइए, इन प्रासंगिकता का मतलब क्या है, रेलिवेंसी। तो अब बेटा प्रासंगिकता अगर बतानी है तो प्रासंगिकता का मतलब होता है कि जैसे आपके जो मूल्य हैं, यानी गांधी जी के जो मूल्य हैं, गांधी जी के जो सिद्धांत हैं, वो आज भी कहाँ तक किस प्रकार से प्रासंगिक हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। तो सिंपल सी बात है कि आप लोगों को क्या करना है कि उसकी प्रासंगिकता को ध्यान में रखना है, यानी उसकी प्रासंगिकता ध्यान रखिएगा। प्रासंगिकता, प्रासंगिकता, प्रासंगिकता का मतलब जैसे महात्मा बुद्ध की जो शिक्षाएं हैं उन शिक्षाओं को आपको क्या करना है, उन शिक्षाओं को आपको बता देना है कि आज के परिवेश में, यानी क्लाइमेट चेंज में, यानी आतंकवाद के स-, के समाधान में, हिंसा के समाधान में उन शिक्षाओं का क्या इस्तेमाल है, इसे हम बोलते हैं प्रासंगिकता। ठीक है, तो ये एक बार मैं रिवीजन करा दूं आप लोगों को, जिससे आपका एकदम बढ़िया से कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाए। आज हम लोगों ने क्या किया, आज हम लोगों ने किया मुख्य परीक्षा के प्रश्नों की कुंजी, ये हम लोगों ने कंप्लीट किया मुख्य परीक्षा के प्रश्नों की कुंजी। और इसमें हमने क्या किया, सबसे पहला शब्द हमने सीखा था डिस्कस। डिस्कस का मतलब होता है विवेचना कीजिए, चर्चा कीजिए, चिन्हित कीजिए, उल्लेख कीजिए, कुछ भी आता है तो इसमें आपको लिखना है तर्क या बहस के द्वारा विषय का उद्घाटन करना। ठीक है, तो ए, इसके बाद दूसरा हमने देखा हाईलाइट। हाईलाइट का मतलब होता है प्रकाश डालिए या सूचित कीजिए। इसमें क्या कहना है, विशिष्टता। हाईलाइट का मतलब ही होता है आप प्रकाश डालिए, तो विशिष्टता के मुख्य मुख्य अंश, यानी प्रश्न में जो भी विशिष्ट पॉइंट है उनके मुख्य मुख्य अंश पर आपको क्या करना है, प्रकाश डालना है। सूक्ष्म बिंदुओं को नहीं लिखना है। केवल जैसे मान लीजिए कोई बिल आता है, उस बिल पे कहता है प्रकाश डालिए, तो अब आपको पता है कि बिल कितना लंबा चौड़ा होता है, कितने प्रावधान होते हैं, तो आपको क्या करना है, उसके तीन से चार जो बेसिक पॉइंट है वही आपको यहाँ पर लिख देना होता है। एग्जामिन हमने बातचीत किया, एग्जामिन में हमने क्या किया कि भाई परीक्षण कीजिए, तो मैंने बताया परीक्षण करने का मतलब कि प्रकृति या दशा के हिसाब से विषय के बारे में लिख देना, यानी क्या लिख देना है कि कहाँ तक सही है, उसमें कमियाँ क्या है और सीमाएँ क्या हैं। तो सिंपल सी बात है, जैसे पूछे इतिहास में औरंगजेब की दक्षिण नीति की समीक्षा कीजिए, तो आप बताएँगे कि औरंगजेब की दक्षिण नीति कहाँ तक सही थी, उसके उद्देश्यों को किस प्रकार से धारण करती थी, फिर आप बताएँगे कहाँ तक उसमें कमियाँ थी या उसकी क्या सीमाएँ थी और इन सीमाओं के कारण ही क्या उसका पतन हो गया। तो सिंपल सी बात है, परीक्षण कीजिए में आपको ये पॉइंट लेना है। फिर इसके बाद क्या है, तीसरा आता है कथन की पुष्टि कीजिए। क्या कीजिए, पुष्टि कीजिए। ये एक बहुत महत्वपूर्ण है। कथन की पुष्टि का मतलब होता है कि आप महत्वपूर्ण उदाहरणों के द्वारा क्या करिए, यानी आप महत्वपूर्ण उदाहरणों के द्वारा पूछे गए विषय से संबंधित विभिन्न पक्षों, यानी खूब एग्जाम्पल देने हैं। जैसे मैंने एथिक्स वाला मतलब एक आपको बताया कि नैतिकता मानव जीवन में किस प्रकार से व्यक्ति को सही और उचित की तरफ ले जाती है, पुष्ट कीजिए। या ऐसा पूछ ले कि क्या न, ये मतलब आप ऐसा मानिए किसी महापुरुष का जब स्टेटमेंट वगैरह आता है तो उसमें लिख, क्योंकि वो स्टेटमेंट सत्य होता है तो लिख देता है इसको पुष्ट कीजिए। तो सिंपल सी बात है, पुष्ट करने का मतलब आपको ढेर सारे एग्जाम्पल्स की आवश्यकता पड़ती है, उदाहरणों के साथ आपको पुष्ट कर देना है। फिर इसके बाद हमने पढ़ा कमेंट कीजिए, यानी कमेंट का मतलब होता है टिप्पणी कीजिए, समालोचना कीजिए, समीक्षा कीजिए। मैंने कहा कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, इन तीनों में आपको समालोचना, आलोचना नहीं है, आलोचना को बोलते हैं क्रिटिकली एग्जामिन, ठीक है, ध्यान करिएगा, ठीक है। तो अब क्रिटिकली एग्जामिन यानी आलोचना वो भी सीख लेते हैं यहाँ पर। तो आलोचना का मतलब हो गया, ये ऑप्शनल वगैरह में इस्तेमाल होता है, जीएस में बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता, क्योंकि सरकार की नीतियों की क्रिटिकली आलोचना अगर एक प्रशासनिक अधिकारी करेगा तो स्वाभाविक है वह गलत माना जाएगा। क्यों? क्योंकि प्रशासनिक अधिकारी अगर आप आईएएस का एग्जाम दे करके जा रहे हैं तो आपको योजनाएँ जो भी हैं उनको फील्ड में लेकर के जाना पड़ेगा, खड़े होकर के आप आलोचना नहीं कर सकते। ध्यान रखिएगा, आप सरकार के एक एजेंट के रूप में काम करते हैं। तो आलोचना ये जब ऑप्शनल के क्वेश्चंस आते हैं उसमें पूछे जाते हैं, मैं इस पर विस्तार से बातचीत करूँगा। आलोचना मतलब होता है कि आप उसकी जो भी कमियाँ हैं आप उसको बताइए, ठीक है ना। आलोचना यानी उसमें क्या-क्या कमियाँ हैं यह बताइए, और फिर क्या-क्या खूबियाँ हैं यह भी आप बता सकते हैं, दो चीजें, ठीक है। तो आप देखिए कमेंट में क्या लिखा गया, टिप्पणी कीजिए, समालोचना कीजिए, समीक्षा कीजिए, दिए गए विषय का प्लस माइनस आपको करना होता है, यानी क्या उसमें अच्छा है क्या बुरा है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे आपने समझा। इवेल्युएशन फिर हम लोगों ने पढ़ा, यानी फिर हमने पढ़ा मूल्यांकन। मूल्यांकन में मैंने पहले बताया कि बिल्कुल पिछले की तरह टिप्पणी कीजिए की तरह, समालोचना की, की तरह और समीक्षा कीजिए की तरह ही होता है, पर यहाँ पर क्या होता है, दिए गए विषय का प्लस एवं माइनस ये दोनों महत्वपूर्ण होता है, पर इसमें सबसे महत्वपूर्ण है कि आपको निष्कर्ष लिखना होता है। यहाँ बच्चों निष्कर्ष लिखने का मतलब है कि स्टैंड लेना पड़ता है कि आप किस मत से सहमत हैं, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, जस्टिफाई आप सब लोगों को पता है कि तर्क प्रस्तुत करना है, तो तर्क का मतलब क्या होता है कि आपने अगर प्रश्न में पूछा गया जस्टिफाई करिए, तो आपको कहना है कि भाई जो भी आप मतलब प्रश्न में पूछा गया है तो वह औचित्य परक है कि नहीं, तो आपको वह बताना है। जस्टिफाई करना यानी यहाँ पर भी लॉजिकल ढंग से आपको प्रश्न में पूछे गए विषय को प्रूफ करना है, सिद्ध करना है, ठीक है। फिर इसके बाद आए डिस्क्राइब यानी वर्णन कीजिए। वर्णन में मैंने साफ बताया केवल आपको बेटा सीधे सीधे विशेषता लिख देनी होती है, वर्णन कीजिए, ठीक है, विशेषताओं को लिख देना होता है। और इसके बाद फिर हमने कहा एनालिसिस। एनालिसिस का मतलब होता है विश्लेषण। जितने भी विषय उस प्रश्न में समाहित हैं सबका आपका, सबको आपको क्या करना पड़ता है, डिटेल करना पड़ता है। तो ध्यान रखिएगा एनालिसिस में डिटेलिंग थोड़ी ज्यादा होती है, और एनालिसिस जब करेंगे तो उसी समय हम पॉलिसी में उसके जो लूपहोल्स होते हैं या किसी भी, तो हम उन सब मुद्दों को भी ढूंढ लेते हैं, ध्यान करिएगा। इसके बाद क्या है, इल्यूसिडेट या विशदीकरण हम करते हैं। इसका मतलब होता है कि जो पूछा गया है आपको स्पष्ट कर देना है कि वह सही है या नहीं है। तो ये आपका कंप्लीट होता है। और यहाँ पर मैंने बताया इस बार 2019 में व्याख्या कीजिए, कई प्रश्नों में आया। व्याख्या का मतलब कि आप जो प्रश्न पूछा है उसको आप स्पष्ट करिए, उसका अर्थ लिखिए कि भाई क्या एक्चुअल में ऐसा ही है। तो उम्मीद करता हूं मेरे प्यारे बच्चों आपको यह समझ में आया होगा और आप लोग इस पर बहुत अच्छा वर्क करेंगे। फिर एक बार मैं फिर से कहता हूं, जो बच्चे अभी भी प्लस को लेकर के किसी भी प्रकार से डाउट में है वो डाउट में ना रहें। हम लोगों का पढ़ाने का ढंग डिफरेंट है, आप प्लस कोर्सेज में आएँ, आपको बहुत लाभ होने वाला है। बाकी अन, Unacademy को फॉलो करते रहें, स्टूडियो प्रभाव को। यहाँ तो हम आपको एजुकेशन, आपको गुणवत्ता परक एजुकेशन दे ही रहे हैं। और खूब पढ़िए, जम के पढ़िए। मिलते हैं मंडे सुबह 9 बजे live class the Hindu PIB. और याद रखिएगा अब नया अखबार the Hindu business line का भी डिस्कशन प्रारंभ होगा। Thank you.